आपको लेकर इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। Rajasthan में प्री मानसून का प्रवेश, बारह जिले में आंधी से उखड़े पेड़, टीन टप्पर और प्रतापगढ़ में भी बरसे बादल, तो माउंट आबू में छाया घना कोहरा। तो दोस्तों अगर आप भी Rajasthan से हैं तो आज इस वीडियो में हम Rajasthan mausam vibhag की पल पल की अपडेट लेके आए हैं। तो दोस्तों आपको बता दें, गुरुवार को भीलवाड़ा, बांसवाड़ा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर समेत Rajasthan के पंद्रह जिलों में तेज बारिश को लेके हाई अलर्ट जारी कर दिया है। यहाँ पे मानसून जो है 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने के साथ साथ Rajasthan में मानसून जो है प्रवेश करने वाला है। तो प्रदेश में प्री मानसून की बरसात का दौर जारी है। बुधवार को बारह प्रतापगढ़ जिले में बारिश हुई। वहीं हम बात करें तो सिरोही जिले में, सिरोही जिले के माउंट आबू में बुधवार को कोहरा छा गया। तापमान में गिरावट आने से उमस व गर्मी से काफ़ी हद तक राहत मिल पाई है। जयपुर में दिन भर बादल छाए रहे लेकिन बारिश नहीं हुई। अगर पिछले 24 घंटों में चित्तौड़गढ़, पिलानी, आमेर, मांडलगढ़, नागौर जिलों में काफ़ी ज़्यादा बारिश देखने को मिली। वहीं हम बात करें तो mausam vibhag के अनुसार भीलवाड़ा, बांसवाड़ा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर समेत Rajasthan के पंद्रह जिलों में बारिश को लेकर चेतावनी जारी की है। दोस्तों बारह में बरसे बादल, आंधी में उड़े पेड़ और बिजली हुई गुल। बारह के सत सकतपुरा व छबड़ा कस्बे में सबसे सुबह से ही तेज बारिश हो रही, जिसके कारण बादल छाए रहे। लगभग हम बात करें तो शाम तक बिजली के दर्शन नहीं हुए, यानी कि बिजली गुल थी। डेढ़ बजे के समथिंग तेज हवाओं के साथ झमाझम बारिश शुरू हो गई थी, जिसके कारण लोगों को घरों में ही रहना पड़ा। तो आपको बता दें, यहाँ पे जो है पूरी तरीके से आम रास्ता जो था पानी की वजह से बंद हो चुका था। काफ़ी जगहों पर बिजली के तार टूट गए और पेड़ उखड़ कर गिर गए, जिससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान यहाँ पे देखने को मिला। तो दोस्तों इसी को आपको बता दें तो आप यहाँ पे अगर Rajasthan से हैं तो mausam vibhag ने Rajasthan के इन जिलों में भारी मात्रा में बारिश को लेकर चेतावनी जारी की। आपको बता दें गुरुवार को भीलवाड़ा, बांसवाड़ा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर के साथ साथ जयपुर, झुंझुनू, झालावाड़, प्रतापगढ़, राजसमंद, सिरोही, टोंक, उदयपुर, जालोर, अलवर, पाली, इन सभी जिलों में बादल गरजने के साथ 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चल सकती है और 14 जून तक मौसम जो है इसी तरीके से रहने वाला है। Rajasthan के इन सभी 15 जिलों में भारी मात्रा में बारिश को लेकर mausam vibhag ने हाई अलर्ट जारी कर दिया है। तो दोस्तों आप Rajasthan के किस जिले से वीडियो देख रहे हैं, आपको किस जिले की जानकारी चाहिए mausam vibhag से संबंधित, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।